Hello friends and welcome to TechBytes. दोस्तों, अब से कुछ दिन पहले मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर करी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप किस तरह से अपने mobile ki battery को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो को आप उस वीडियो का कंटिन्यूएशन समझ लीजिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ और टिप्स शेयर करूंगा जिसका यूज़ करके आप अपने mobile ki battery को काफ़ी हद तक इम्प्रूव कर सकते हैं। पिछले वीडियो में मैंने सिर्फ आपको कुछ एक ही ट्रिक बताई थी, पर इस वाले वीडियो में मैं आपको दो तीन ट्रिक्स और बताऊंगा जिसका यूज़ करके आप अपने mobile ki battery को काफ़ी हद तक सेव कर पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपने अब तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो please like the video and subscribe my channel, क्योंकि आपको आगे भी बहुत इसी तरह के अच्छे अच्छे टिप्स एंड ट्रिक्स मेरे चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे सेट कर लेना, ताकि आपको आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम अपने mobile पर मिल सकें। तो दोस्तों, ज़्यादा डिले ना करते हुए मैं सीधा वीडियो को शुरू करता हूँ और आपको बताता हूँ वन बाय वन कि वो कौन कौन सी ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिसका यूज़ करके आप अपनी mobile ki battery को काफ़ी हद तक सेव कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आप अक्सर क्या करते हैं। आप कोई भी ऐप खोलते हैं अपने mobile पर, जैसे मैंने खोली व्हाट्सएप खोल खोला और देखा बंद किया, और मैंने फिर मैं सपोज कुछ मैसेजेस पढ़ लिए और देखे बंद किए, ऐसा हम अक्सर mobile पर करते रहते हैं और सीधा अपने mobile को यहाँ से बंद करके रख देते हैं। तो इससे क्या होता है दोस्तों, हमने काफ़ी सारी ऐप्स जो खोली हुई हैं वो आप बैकग्राउंड में पड़ी रहती हैं और हमारे mobile ki battery को यूज़ करती रहती हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, जब भी हम अपने mobile को यूज़ नहीं कर रहे हैं तो हमने बैकग्राउंड ऐप्स को यहाँ पे जाकर सीधा क्लोज़ ऑल पे क्लिक करके सारी ऐप्स को बंद कर देना चाहिए। ये है मेरी सबसे पहली टिप आप सबके लिए। ये ऐसा करने से क्या होगा, आपकी बैकग्राउंड में कोई भी ऐप नहीं पड़ी रहेगी और रैम आपकी क्लियर रहेगी, तो आपकी battery कम से कम यूज़ होगी। और सेकंड टिप मैं जो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ वो है दोस्तों जीपीएस को लेकर। अगर आप जीपीएस का यूज़ नहीं कर रहे हैं, आप घर के अंदर हैं, तो आपको अपनी लोकेशन सेटिंग को भी बंद कर देना चाहिए। जैसे मैं आपको अपनी अभी mobile की स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, इस समय मैं अगर अपने mobile पर देखूँ तो मेरी लोकेशन सेटिंग ऑन है। इसको अब मुझे ऑफ़ कर देना चाहिए कि अगर मैं अपने mobile को यूज़ नहीं कर रहा हूँ, मैं घर पर ही हूँ, तो लोकेशन सेटिंग का मेरे लिए कोई ख़ास यूज़ नहीं है, क्योंकि लोकेशन सेटिंग को ऑन रखने से भी battery काफ़ी खर्च होती है। अगर आप इसको बंद कर देंगे तो इससे भी आप काफ़ी हद तक battery को बचा लेंगे। और तीसरी जो मेरी टिप है दोस्तों, वो आप देखिए, मैं वो आपको बताता हूँ, वो है डिस्प्ले को लेकर। अगर आपके mobile की स्क्रीन में एडाप्टिव डिस्प्ले की सेटिंग है, जैसे कि मेरे इस mobile में आप दिख-, आपको दिख रहा होगा कि एडाप्टिव ब्राइटनेस की सेटिंग ऑन है। एडाप्टिव ब्राइटनेस का मतलब है दोस्तों कि mobile अपने ब्राइटनेस को एटमॉस्फेयर की Light के अकॉर्डिंग खुद सेट करता है। तो इस सेटिंग को आप ऑफ कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि इस सेटिंग को ऑन रखने से भी आपकी battery काफ़ी ज़्यादा यूज़ होती है। क्योंकि होता का क्या है, अगर आप ज़्यादा Light वाले एरिया में जाते हैं तो आपकी ब्राइटनेस ऑटोमेटिक काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हो जाती है और आपकी mobile ki battery काफ़ी हद तक यूज़ होती है। एडाप्टिव ब्राइटनेस को ऑफ कर करके आप अपने ब्राइटनेस अपने अकॉर्डिंग खुद सेट कर लीजिए जितनी आपको चाहिए। आपको कम चाहिए तो कम रख लीजिए, ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा रख लीजिए। इससे आप अपने ब्राइटनेस को खुद कंट्रोल कर सकते हैं और काफ़ी हद तक अपने mobile ki battery को सेव कर सकते हैं। तो ये थी मेरी दोस्तों थर्ड टिप। और आपके चौथे टिप में जो आपके साथ शेयर करूंगा वो अब मेरे प्रीवियस वीडियो से लिंक है, जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में सेटिंग बताई थी उसी सेटिंग को हम थोड़ा और आगे एक्सप्लोर करेंगे। तो अगर आपने मेरा वो वाला वीडियो नहीं देखा था तो उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके डायरेक्टली उस वीडियो को देख लेना। पर उस वीडियो में जाने से पहले आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लीजिए, समझ लीजिए कि क्या करना है, उसके बाद आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो फिर तो मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा कि हमको किस सेटिंग में जाना है, क्योंकि वो मैंने प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी बता दिया है। तो मैं सीधा आपको वहाँ ले चलता हूँ battery वाली सेटिंग में, जो मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियो में बताया था। सीधा हम खोल लेते हैं battery सेटिंग को, जैसे कि मैंने ये खोल लिया है। अगर आपने मेरा पहला वाला वीडियो देखा था तो आपको पता होगा कि यहाँ पे मैंने बताया था कि आपको बैकग्राउंड ऐप्स में जाकर उन बैकग्राउंड ऐप्स को स्लीप मोड में डालना है जो हमारा काफ़ी टाइम ले रही हैं। पर यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें और इसके अंदर और एक एक स्टेप और अंदर जाना है। हमें क्या करना है, ऊपर जो ये थ्री डॉट आपको दिख रहे हैं, आपको इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन जो ओपन हो गया है, जैसे आपको आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। तो इस सेटिंग्स वाला ऑप्शन जब खुल जाएगा, यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि काफ़ी सारे ऑप्शंस आपके सामने आ रहे हैं। आपको ये चेक करना है कि ये कोई भी ऑप्शन आपके mobile में बंद नहीं होना चाहिए, ये सारे ऑप्शंस आपके mobile में इनेबल्ड रहने चाहिए। अगर आप सपोज़ ये ऐसे ऑफ है, ये इन ऑप्शंस ये ऑप्शन आपके mobile में इस तरह से ऑफ हो रखे हैं, तो आपको इनको यहाँ से इनेबल कर देना है, जैसे मैं अभी अपने mobile पे कर रहा हूँ। और अगर आप नीचे आएंगे तो नीचे भी आपको एक ऑप्शन मिलेगा, अगर आप Samsung फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो ऑप्टिमाइज सेटिंग्स का, इसमें लिखा हुआ है save battery by optimizing your settings when you are not using your phone. तो इसको भी आपको इनेबल कर देना है, ये भी आपकी battery को काफ़ी ऑप्टिमाइज़ करेगा। तो इससे भी आपकी battery काफ़ी इंप्रूव हो जाएगी और आपकी battery भी काफ़ी हद तक ज़्यादा चलेगी। जैसे कि आपकी battery अगर अभी चार से पाँच घंटे में ख़त्म हो जाती है, अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हैं अपने फ़ोन का, तो आपके battery में कम से कम आपको एक से दो घंटे का इजाफा देखने को मिलेगा। और अब मेरी एक और लास्ट टिप जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा वो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को लेकर। कई लोगों को ऑलवेज ऑन डिस्प्ले लगाने की काफ़ी हैबिट होती है। अगर आप Samsung यूज़र हैं तो आपने देखा होगा कि Samsung फ़ोन्स में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का एक ऑप्शन होता है, जिसको आप इनेबल करके ऑलवेज ऑन डिस्प्ले सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको अपने फ़ोन पर दिखा देता हूँ, ये रहा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। अगर मैं इसको इनेबल कर देता हूँ तो इससे क्या होता है कि अगर मैं फ़ोन अपने फ़ोन को लॉक भी कर दूँ तो भी मेरे फ़ोन की स्क्रीन पे एक डिस्प्ले आता रहेगा जो कि time and date show show करता रहता है। जैसे कि अभी आप देख लीजिए, थोड़ी देर में स्क्रीन पे आ जाएगा। मैंने ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑन कर दिया है, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। एक्चुअली ये देखिए, ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मेरी स्क्रीन पे आ गया है, ये टाइम शो कर रहा है और डेट शो कर रहा है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का दोस्तों यूज़ तो काफ़ी अच्छा है, आपको टाइम और डेट देखने को मिल जाती है, पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी काफ़ी battery यूज़ करता है बैकग्राउंड में। तो अगर आप इतना ज़्यादा आपको टाइम और, और डेट्स देखने से मतलब नहीं है तो मैं आपको ये ये सजेस्ट करूँगा तो कि आप इस ऑलवेज ऑन सेटिंग को भी अपने mobile फ़ोन पर बंद ही रखिए, क्योंकि ये भी आपकी काफ़ी battery यूज़ करता है।
तो मैं इसको फ़िलहाल अभी बंद कर देता हूँ। और एक और सबसे अच्छी टिप जो मैं आपको लास्ट में देना चाहूँगा वो है डार्क मोड। आप अपने mobile पर डार्क मोड को इनेबल रखिए, क्योंकि डार्क मोड से आपकी आंखों पर भी कम स्ट्रेस पड़ेगा और डार्क मोड से भी आपकी mobile ki battery काफ़ी कम यूज़ होगी और काफ़ी हद तक आपके mobile ki battery सेव हो जाएगी। तो डार्क मोड को इनेबल करने के लिए आप अपने mobile की सेटिंग्स में चले जाइए। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना है नीचे डिस्प्ले ऑप्शन में, आपको डिस्प्ले पे क्लिक करना है और डिस्प्ले पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास आएगा नाइट मोड। किसी किसी mobile में ये नाइट मोड के नाम से है और किसी किसी mobile में आपको डार्क मोड के नाम से मिलेगा। Samsung मोबाइल्स में इसको ये नाइट मोड के नाम से है, तो इसको यहाँ से आप इनेबल कर लीजिए। इसको इनेबल करती ही आपका mobile पूरा डार्क मोड में आ जाएगा और डार्क मोड में आपकी आंखों पर भी काफ़ी हल्का पड़ता है, आपकी आंखों पर स्ट्रेस भी नहीं पड़ेगा और ये भी आपकी mobile ki battery काफ़ी हद तक इंप्रूव कर देगा। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो जिसमें मैंने आपके साथ काफ़ी सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करी हैं mobile battery को सेव करने को लेकर। होप है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो please like the video and subscribe my channel and have a nice day.